रोहिष श्यर्मा का काउंटडाउन शुरू वेस्ट इंडीज दौरे से हुए बाहर वज़ा जानकर हो जाएंगे है राव जहां दोस्तों वीडियो सुरू आने से पहले वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें हाली में उस्टिले के खिलाफ खेले गए वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनसिप के फाइनल मुकाबले में रोहिष श्यर्मा की कप्तानी में भारते टीम को हार का सामना करना पड़ा था इस हार के बार टीम की जम कर आलोशना हो रही है अब एक मैने के आराम के बाद भारते टीम बेस्ट इंडीस दोरे पर जाने वाली है जा उसे 5 टी-20, 3 वन डे और 2 टेस्ट मुकाबले खेल ली है इस वीच खवर आ रही है कि भारते कप्तान रोहिष श्यर्मा आगामी बेस्ट इंडीस दोरे की दोरान कुछ मुकाबलों में नजर नहीं आएंगे टीम मैनेजमेंट रोहिष श्यर्मा के विजी सेडूल को देखते हुए सकत कदम उठाने वाला है इस साल के खेले जाने वाले एसिया कप से लेकर वर्ल्ड कप जैसे मेगा जुना मैंट को देखते हुए चैन करता वारते टीम के कपतान रोहिष श्यर्मा को बेस्ट इंडीस दोरे के वन डे और टी-टॉन्टी मुकाबले से आराम दे सकते हैं सुत्रों के हवाले से आई ख़बर के अनुशार रोहिष पिछले कुछ मैनों से लगातार क्रिकेट खेल रहे हैं रोहिष के बर्क लोड को मैनेज करने के लिए मैनेजमेंट ये सकत कदम उठाना चाहता है हाला कि रोहिष के रैस्ट को लेकर कोई भी फैसला उनसे बात करने के बाद ही लिया जाएगा आपका इस बारे में क्या कहना है हमें कॉमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में